गुड मॉरिंग स्टूनेंट्स बिटा आज हम नंबर टावर नंबर टावर बनाएंगे किस तरह से बनाएंगे वो हम देखेंगे कि नंबर टावर हमारा किस तरह से बनेगा देखिए नंबर टावर कैसे बनाया हमने पहले उपर हमारे पास वन बोक्स है अब हम क्या करेंगे इसके center में line डालेंगे और इसे increase करते हुए इस तरह से 1 और इसी center लाइन को increase करते हुए 2 अब यह बला जो box है इसके center में line बनाएंगे और इस तरह से इसको अब यह जो box है इसके center में line डालेंगे इस तरह से और इसको increase करते हुए इस तरह से, यह हमारा हुआ, number tower जो बनेगा, उसके लिए figure त्यार हुई, अब हमें क्या करना है, बैटा, देखे, number tower, क्या है, tower add होती जाती है, strength add होती जाती है, माले जी मैंने यहाँ लिखा, 12, 13, 40, ठीक है, मैंने आपको यह numbers दिये, अब हमें यह चेक करना है, बैटा, कि इस box में क्या आएगा, इस box में, तो यह, इस box को देखो, यह किसके उपर बना हुआ है, 12 और 13 के उपर, देखे इदर, यह box किसके उपर बना हुआ, 12 और 13 पे, 12 और 13, दोनों को plus कर दो, क्या आगे हमारा 25, और उसको यहाँ पर लिख दो, फिर, हमें यह box फिल करना है, अब हम इस box को देखेंगे, यह किसके उपर बना हुआ है, 13 और 14, 13 और 14, यह नहीं सोचोगे कि 13 इंदर प्लस हो चुका है, नहीं, कोई बात नहीं, इसके उपर भी तो है, 13 और 14, 13 और 14 को plus करोगे, दोनों को, तो यहाँ पर 27, अब हमें यह box फिल करना है, य यह box किसके उपर बना हुआ है, इन दोनों के उपर, तो यह इन दोनों को plus करो, 25 और 27 कितना हो गया, 52, इस तरह से जो box जिसके उपर बना हुआ है, उसे plus करते रहो, और आपका जो है, टावर जो है, बढ़ता जाएगा, उपर की तरफ, और उपर की तरफ जाते होए, टाव हो सकता है, देखिए इदर, सेंटर में लेती जा रही हूँ, मैं बिलकुल, ठीक है, और मैंने आपको यहाँ पर कोई भी number दे दिये, मालनों मैंने यहाँ दे दिया, 60, 70, 80, और 90, इस तरह से दे दिया, आप हमें क्या देखने है, इस box को fill करना है, यह box किसके उपर है, 60 और 70, दोनों के उपर है, 60 और 70 को प्लस करो, 130, आप यह box किसके उपर है, 70 और 80 के उपर, दोनों को प्लस करो, 70 प्लस 80, 150, और यह box इन दोनों के उपर है, इन दोनों को प्लस करो, 80 और 90, 170, फ्लियर है, आप यह बला box इन दोनों के उपर है, दोनों को प्ल उपर है दोनों को प्लस करो 320 अब ये वालब बोक्स इन दोनों के उपर है दोनों को प्लस करदो 600 इस तरह से आपका Number Tower होगा और Number Tower को इस तरह से कम्प्लीट करोगे और यहाँ पर आपकी Unit 14 कम्प्लीट हो जाती है और आपका Homework भी रहेगा Do Page 129 यही आपका homework होगा इस अच्छी तरह से करोगे सोच समझ के करोगे और सुन्दर सुन्दर भूख है बुक पर करोगे अधर्वाइस नोट बुक पर करोगे ठीक है थैंक्स हैव नाइस टे